हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। तो गाइज आज है 17 मई और 17 मई 2024 के इंपॉर्टेंट current affairs मैं आप सभी के सामने लेके आ गया हूं, जिसको हम लोग एमसीक्यूज की फॉर्म में करने वाले हैं। और साथ साथ में आपको static gk से भी रिलेटेड में बहुत सारी चीजें बताऊंगा। और अगर आप तैयारी कर रहे हो किसी भी एग्जाम की, मान लीजिए आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, आप SSC की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप तैयारी कर रहे हो बैंकिंग की, तो यहाँ पे मैंने सभी चीजों को यहाँ पे कवर किया है। और जहाँ तक मुझे लगता है कि अगर एक व्यक्ति अगर डेली 10 से 15 मिनट भी अगर current affairs को देता है तो वो इनफ है, क्योंकि आपको अपने पेपर में SSC में 2 से 3 सवाल ही मिलेंगे current affairs के, जो 25 में से होते हैं। और बाकी जो एग्जाम्स होते हैं उसमें ज़्यादातर 5 या 6 क्वेश्चन ही आते हैं, है ना। आ, ऐसा तो नहीं है कि एक बड़ा पोर्शन आपको current affairs का देखना मिलेगा। तो 1 घंटा देना डेली तो मुझे नहीं लगता कि ये वर्थ इट है। कोई ब-, ब-, बाकी जैसा आप लोग समझ सकते हो वो आप पे डिपेंड करता है। कौन से इंस्टीट्यूट ने अभी एक MOU memorandum of understanding sign किया है यूनिवर्सिटी ऑफ बोल्टन के द्वारा, बोल्टन के साथ में, ठीक है। यूनिवर्सिटी ऑफ बोल्टन है, पर्टिकुलरली ये कहाँ पर है, पहली बात तो ये यूके में। Institute of medicine to collaborate in the field of medical research, innovation and education. तो कौन से एम्स ने, यहाँ पे सारे एम्स हैं, All India Institute of Medical Science, कौन से एम्स ने University of Bolton Institute of Medicine के साथ एक कोलैबोरेशन किया है ताकि वो मेडिकल के फील्ड में रिसर्च कर पाए, इनोवेशन नवाचार लेके आ पाए और शिक्षा को बढ़ावा दे पाए। तो ये किसके साथ करा है, एम्स न्यू दिल्ली ने करा है यूनिवर्सिटी ऑफ बोल्टन के साथ में एक memorandum of understand, uh, understanding sign किया है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has become the countries country with the highest data center capacity in Asia Pacific region? कौन सी कंट्री बन चुकी है उसमें बहुत ज़्यादा एशिया पैसिफिक रीजन के, आप मान लीजिए चाइना, आप मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया, जापान, ऐसी कंट्रीज को भी इन्होंने, अ, इस देश ने पीछे छोड़ दिया है। तो ये कंट्री बन गया है हाईएस्ट डेटा सेंटर कैपेसिटी वाला। ओके, तो वो कौन सा देश है, ये है हमारा प्यारा भारत। ओके, और ये क्वेश्चन 100% आएगा, आप इसे इंपॉर्टेंट नोट कर सकते हो। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, रिसेंटली आपने सुना होगा जो मेटा है, फेसबुक है, ये अपना एक सबसे बड़ा डेटा सेंटर खोलेगा भारत में। कहाँ पे खोलेगा, रिलायंस जियो के कैंपस में, जो कि कहाँ पर है, ये है चेन्नई में। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है। रिसेंटली सेला टनल को रिकॉग्नाइज किया गया है एक हाईएस्ट टनल इन ऑफ इंडिया। क्या, क्या करा है, भारत की सबसे ऊंचाई पे स्थित सुरंग टनल किस बुक में, International Book of Honour, England की है ये। तो ये सेना जो सेला टनल है ये कहाँ पे है, पहली बात तो ये चीज आप लोग ध्यान देना। ये है 2.5, वैसे 598 है किलोमीटर लंबी है।
तेजपुर से तवांग को जोड़ती है। कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है, जिसकी राजधानी ईटानगर, इसके जिसके सीएम कौन है? पेमा खांडू है। ओके, तो ये कहाँ पर है? तो ये चीज आप लोग ध्यान देना, अरुणाचल प्रदेश में है। According to the commerce ministry, अगर हम देखें वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार इंडिया ने जो रजिस्टर्ड किया है एक्सपोर्ट फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में, एक्सपोर्ट की बात कर रहा हूं मैं, ओके, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ निर्यात की, आयात की बात नहीं कर रहा हूँ, निर्यात की। ओके, निर्यात क्या है? जो हमने भेजा है। तो टोटल ये कितना है? तो 778 बिलियन यूएस डॉलर का भारत ने पिछले साल क्या करा है? एक्सपोर्ट किया है। अगर अब मैं यहाँ पे बोलता हूँ इंपोर्ट कितना करा है भारत ने, तो ये ज्यादा क्या है? तो ये 853.8 बिलियन करा है भारत ने। ये क्या है? इंपोर्ट। अब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट अगर हम माइनस कर देंगे तो हमारे बीच में क्या निकलता है, ये आप मुझे कमेंट में जरूर बताना। और 2023-2024 के बीच में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट, सबसे ज्यादा ट्रेड हमने किस कंट्री के साथ किया है? याद रखना चाइना दोबारा से नंबर वन आ चुका है, हालांकि बहुत छोटे अंतर से चाइना आगे आया है। यूएसए सेकंड नंबर में। इससे पहले लगातार दो साल तक यूएसए था, उससे पहले चाइना था, उससे पहले उससे उसके बीच में कहीं यूएई भी आ गया था। लेकिन यूएसए आप लोग ध्यान देना कि यूएसए पिछले दो साल से लगातार था, लेकिन ये पीछे जा चुका है। Which defence force has launch operation Sadbhavana, ताकि ये एसेंशियल एड और हेल्थ केयर प्रोवाइड करवा पाए सिक्किम के उत्तरी इलाकों में, जो कि एक बहुत ही इंटीरियर एरियाज है, रिमोट एरियाज है। ओके, तो ये जो ऑपरेशन सद्भावना है ये है इंडियन आर्मी की, यानी भारतीय सेना की। ओके, और भी ऑपरेशन है जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। ऑपरेशन बम्बी बकेट, ये आपको पता है जो नैनीताल में आग लगी थी उसको बुझाने के लिए इंडियन इंडियन जो आर्मी था उसका ये ऑपरेशन चलाया गया ताकि आग को बुझाया जा सके। ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस ईरान ने लॉन्च किया था अगेंस्ट इसराइल, समझ में आया? ईरान ने लॉन्च किया था इसराइल के अगेंस्ट। ऑपरेशन अजय इसराइल से भारतीयों को निकालने के लिए भारत ने चलाया था। सूडान से भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी। करुणा साइक्लोन जो मौका आया था म्यांमार में उसको हेल्प करने के लिए ऑपरेशन दोस्त टर्की के लिए। ऑपरेशन गंगा यूक्रेन के लिए। ऑपरेशन देव शक्ति अफगानिस्तान के लिए। ऑपरेशन इंद्रावती बताओ मुझे अभी रिसेंटली का है operation Indravati. Okay, LIC has been granted a dash extension by the SEBI to achieve 10% public share holding. देखो क्या होता है ना, कोई भी जो दो, देखो 2022 में ये लिस्ट हुई थी, ओके, 2022 में एलआईसी लिस्ट हुई थी, कहाँ पर? स्टॉक मार्केट में। तो तीन साल के अंदर अंदर में 10% share holding, public share holding लेना बहुत ज़रूरी है।
इस चीज़ का आप लोग ध्यान देना, ये सेबी का नियम है। Company must attain ten percent public share holding within three year of listing. तो सिक्स वाले का आंसर क्या है, ये आ जाएगा विस्तार दिया गया है तीन सालों का, थ्री इयर्स का यहाँ पे एक्सटेंशन दिया गया है एलआईसी को कि वो अचीव कर पाए ten percent public share holding की, यानी कि जो सेंट्रल कंपनीज हैं, केंद्रीय कंपनीज है, उनके शेयर जो है टेन परसेंट इनके पास हो, तब जाकर ये इनको तीन साल का और वेवर दे दिया गया है। ओके, लॉरेंस वुंग अभी अभी रिसेंटली इलेक्ट हुए हैं, नए प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री के हुए हैं, तो ये चीज आप लोग ध्यान देना, सिंगापुर। ठीक है, सिंगापुर के ये क्या हुए हैं, नए पीएम क्या हुए हैं, नियुक्त हुए हैं। अच्छा, नए नए प्राइम मिनिस्टर आप लोग याद रखो। रशिया के जो प्रेसिडेंट चुने गए व्लादिमीर पुतिन, अभी 2030 तक ये रहेंगे। पनामा के जोस रॉल मोलिनो, सोलोमन आइलैंड के जर्मिया मनाली मनेले, पाकिस्तान के इशाक डार, मोहम्मद इशाक डार डेप्यूटी पीएम है ना, ओके, आसिफ अली जरदारी भी है, okay, president of Indonesia Prabowo Subianto, okay, ये भी आप लोग को याद रखना है। कौन सी फिनटेक प्लेटफॉर्म ने रिसेंटली पार्टनरशिप करी है लंका पे के साथ, ताकि यूपीआई चला पाए भारतीय लोग वहां पर, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस चला पाए श्रीलंका में। तो कौन सी कंपनी ने लंका पे करा है, तो ए, तो क्या करा है, फोन पे ने लंका पे के साथ में क्या करा है, एग्रीमेंट साइन किया है, पार्टनरशिप करी है। Okay, who has unveiled its ambitious plan to construct the first lunar railway system. अब ये क्या है, आप अभी बोलोगे सर क्या रेल आप वहां पे चलाओगे, ऐसा नहीं है। ठीक है, पहली बात तो ध्यान रखो, इतना बड़ा जो ये प्लान है ये कौन कर सकता है, आपको पता है। इसरो तो नहीं करेगा क्योंकि इतना फंड ही नहीं है हमारे पास, जैक्सा भी नहीं करेगा और चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन भी नहीं करेगा। करेगा तो ओनली नासा करेगा क्योंकि स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन पे, स्पेस पे बहुत ज़्यादा ये उनका बजट रहता है। तो ये जो है ना आपका, ये चंद्रमा पर ये इस प्रकार का रेलवे प्लेटफॉर्म लेके जाएंगे ताकि जो वहाँ पे सामान है, जैसे मान लीजिए कल के दिन मून में बस्ती बैठती है कोई एक, कोई लोगों की एक कॉलोनी होती है, तो वो एक जगह दूसरी जगह उनका जो सामान है, ट्रांसपोर्ट है, वो उसमें ये काम आएगा। अभी इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। यहाँ पे फर्स्ट लूनर रेलवे सिस्टम कौन करेगा, यहाँ पर नासा करेगा, इसका नाम है फ्लोट। इसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी आपको मैं बाद में बता दूंगा। ओके, अच्छा, पहले व्यक्ति जो चांद पर गए थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग गए थे 1969 में। ओके, ये चीज़ आप लोग ध्यान देना। अब जो यहाँ पे बहुत सारे चीज, अभी तक टोटल 12 लोग जा चुके हैं, ये भी आप लोग ध्यान देना। लेकिन सबसे पहला देश जिसने मून पे लैंड किया था, हालांकि इंसान ने नहीं, मून ने लैंड किया था, that is Soviet Union, that is Russia. Okay, ये चीज़ आप लोग यहाँ पे ध्यान देना। और जो मून और अर्थ का ग्रेविटेशनल है उसका रेशियो कितना है, वन बाई सिक्स है, इस चीज़ को भी आपने ध्यान देना है। ओके, लास्ट क्वेश्चन है, सुनील छेत्री ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो रिटायर ले रहे हैं, तो वो कौन से खेल से उन्होंने रिटायरमेंट लिया है, ये तो आपने देखा होगा, भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान थे।
ओके, ये है सुनील छेत्री, ये चीज़ आप लोग ध्यान देना, नेपाली है यानी कि गुरखा है। ओके, तो ये किससे खेलते हैं? ये फुटबॉल से संबंधित है, ये भी आप लोग यहाँ पे ध्यान देना, एग्जाम में आ सकता है। ओके, अब आपको मैं बता देता हूँ, ixamBee के द्वारा SSC SuperPack आपको दिया जाता है, बहुत ही कम, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में दिया जाता है, जहाँ पे आपको क्रिस्प नोट्स मिलेंगे, सारे एग्जाम की पीडीएफ आपको मिल जाएगी आराम से, Telegram ग्रुप में पीडीएफ नोट्स होंगे। मुझसे बात करनी है, एग्जाम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है आपका तो मुझे लिखिए, Vikram Sir GK Telegram की ये मेरी पर्सनल आईडी है, Vikram Sir GK, ओके, इसमें कोई स्पेस नहीं है। मुझसे बात करो, मुझसे बताओ कि सर ये प्रॉब्लम है, हमें क्या करनी चाहिए। ऑब्वियसली मैं जवाब दूंगा, आ, ऐसा नहीं है कि आप एकदम मैसेज करोगे एकदम जवाब दे पाऊंगा, लेकिन हाँ मैं कोशिश करूंगा कि मैं जल्दी जल्दी जवाब आपका दे पाऊँ। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।